क्या इस दफा भी Ipl के अंदर कोई नया लड़का orange cap को लेके जाएगा या पुराने नाम फिर से चमकेंगे? बात करते हैं Ipl 2024 की, जो कि शुरू होने जा रहा है। बहुत कम टाइम रह चुका हुआ है और इसमें कौन सा खिलाड़ी इस दफा सबसे ज्यादा रन करेगा। लेकिन इससे पहले जरा एक चीज को डिस्कस करते हैं। कहा जा रहा है कि इंडिया के अंदर पूरी Ipl नहीं होगी। इंडिया के अंदर पूरी Ipl क्यों नहीं होगी? क्योंकि लोकसभा इलेक्शन 500 प्लस सीट्स हैं इंडिया की, जो कि 19 अप्रैल से शुरू हो रहे हैं और 1 जून तक ये इलेक्शन चलेंगे। 44 डेज के ये इलेक्शन है और उसका जो रिजल्ट होगा वो 4 जून को आएगा। मतलब कि वर्ल्ड कप शुरू हो गया होगा तब जाके इंडिया के इलेक्शंस का रिजल्ट आएगा। तो इस वजह से कहा जा रहा है कि Ipl को शिफ्ट कर दिया जाएगा। इसी के साथ साथ मिस्टर जय शाह की भी एक स्टेटमेंट आ गई। क्रिक बस जो कि बहुत बड़ा इदारा, उन्होंने एक चीज शेयर की। उन्होंने कहा कि मिस्टर जय शाह कहते हैं कि पूरी की पूरी Ipl इंडिया के अंदर ही होगी, लेकिन इंडिया के अंदर इलेक्शन बहुत बड़े इलेक्शन होते हैं और इनमें टाइम लगता है। इस चीज को अगर मैनेज कर सकते हैं तो वेल एंड गुड है, लेकिन अगर Ipl होती है दुबई के अंदर तो मैं आपको जरूर Ipl को दुबई में देखता हुआ नजर आऊंगा। जो मेरा ड्रीम है Ipl के मैचेस को देखने का, Ipl की टीम्स को देखने का खेलते हैं, तो मैं जरूर आपको दुबई के अंदर नजर आऊंगा Ipl के मैचेस के अंदर। इसी के साथ साथ अब जरा बात करते हैं orange cap की। वो कौन सी टीम है, वो कौन सा खिलाड़ी होगा जो इस दफा Ipl 2024 के अंदर टोपी पहनेगा। देखिए, पुराना खिलाड़ी होगा या नया खिलाड़ी होगा ये तो वक्त बताएगा, लेकिन मैं आपको अपनी प्रेडिक्शन दूंगा। लेकिन इससे पहले जरा हिस्ट्री तो देखिए ना, हिस्ट्री क्या कहती है। हिस्ट्री ये कहती है कि 2008 के अंदर जब Ipl पहला सीजन आया तो इसके अंदर किंग्स 11 पंजाब का पहला खिलाड़ी था जो कि ऑस्ट्रेलियन नाम था उनका, शॉन मार्श, जिन्होंने 616 रन स्कोर किए, हाईएस्ट रन गेटर बने। 2009 के अंदर चेन्नई सुपर किंग्स के मैथ्यू हेडन ने 572 रन से स्कोर किए, orange cap होल्डर बने। 2010 के अंदर मुंबई इंडियंस की तरफ से मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर बने हाईएस्ट रन गेटर, 618 इन्होंने रन किए। फिर बात आती है रेड कलर की, आरसीबी की बात आती है। 2011 RCB Chris Gayle 608 run, 2012 RCB Chris Gayle 733 run. इसी के साथ साथ 2013 सीएसके माइकल हसी 733 रन, 2014 केआरके केकेआर रॉबिन उथापा, ये सीजन के तो शानदार किस्म की इन्होंने परफॉर्मेंस दिखाई थी और मैं इनका दीवाना हो चुका था क्योंकि उथापा क्या शानदार किस्म की बैटिंग करते थे, इनके बाद क्लास थी और ये पावर प्ले में आके ऐसे ऐसे शॉट्स खेलते थे, दिल खुश हो जाता था। ऐसे प्योर टाइमर थे ना उस टाइम पे ये, लेकिन उसके बाद एकदम से ये रह गए थे। क्रिस गेल तो पावर हिटिंग करते थे ना, लेकिन उथापा और गौतम गंभीर जब एक साथ आते थे, उथापा जिस तरीके से टाइम करके चौके मारता था, क्या बात थी उथापा की। 660 रन इन्होंने स्कोर किए थे। 2015 के अंदर सनराइजर हैदराबाद के डेविड वार्नर ने 562 रन स्कोर किए और उनको ऑरेंज कैप भी मिली। 2016 के अंदर जब लग रहा था कि VIRAT KOHLI आरसीबी को जितवा देंगे, 973 रन इन्होंने, जो कि अभी तक Ipl की हिस्ट्री के सबसे ज्यादा रन इन्होंने स्कोर किए, लेकिन फिर भी आरसीबी जीत नहीं पाई थी, सनराइजर हैदराबाद टूर्नामेंट जीत गई थी। 2017 के अंदर सनराइजर हैदराबाद की David Warner highest run getter बने 641। 2018 में सनराइजर हैदराबाद के केन विलियमसन 735 रन के साथ लीड करके ऑरेंज कैप होल्डर बने। 2019 के अंदर डेविड वार्नर ही 3 दफा ये बंदा बन चुका हुआ है ऑरेंज कैप होल्डर, कोई आम बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। 3 दफा इनको कैप मिल चुकी हुई है। 692 रन इन्होंने स्कोर किए। 2020 के अंदर KL Rahul from Kings 11 Punjab 670 run के साथ ऑरेंज कैप होल्डर बने। 2021 के अंदर चेन्नई सुपर किंग्स के ऋतुराज गायकवाड़ 635 रन के साथ लीडिंग स्कोर बने। इन्होंने अपने पंजे इस वक्त Cricket के अंदर आजमाए थे। 2022 के अंदर जॉस बटलर राजस्थान रॉयल्स के 863 रन के साथ हाईएस्ट रन गेटर बने, ऑरेंज कैप होल्डर बने। और 2023 के अंदर young blood Shubman Gill from Gujarat Titans बने और ऐसा लग रहा था कि VIRAT KOHLI का रिकॉर्ड तोड़ देंगे, लेकिन लकीली VIRAT KOHLI इनसे काफी ज्यादा लीड के साथ बच गए थे। 890 रन इन्होंने स्कोर किए, ऑरेंज कैप होल्डर बने। तो ये तो होगी हिस्ट्री। जैसे कि मैंने आपको पहले ही कहा था कि सवाल ये है कि इस दफा कौन बनेगा, तो मैं आपको 5 नाम बता रहा हूं। इन 5 नाम में से मैं आपको अपने टॉप 2 बता दूंगा जो कि हाईएस्ट रन गेटर की लिस्ट के अंदर आएंगे। 5 नाम मेरे कौन से हैं, इन पे तवज्जो फरमाएं। सबसे पहला नाम जो है वो है यशस्वी JAISWAL का, जो मुझे लगता है कि इस सीजन के अंदर परफॉर्मेंस करके दिखाएगा। नंबर 2 के ऊपर मुझे लगता है कि ना, मैंने आपको नंबर 1 पहले ही बता दिया है। जी हाँ, मैंने आपको नंबर 1 पहले ही बता दिया। मुझे लगता है कि यशस्वी JAISWAL orange cap holder बनेंगे, ऑरेंज कैप इनको मिलेगी। मैंने आपको शुरू में ही बता दिया, सस्पेंस क्रिएट नहीं किया। तो ऑरेंज कैप मिलेगी यशस्वी JAISWAL को। नंबर 2 के ऊपर आएंगे Virat Kohli highest run getter की लिस्ट के अंदर। नंबर 3 के ऊपर मुझे लगता है कि ना इस दफा जो है ना डेविड वार्नर I think चौथे पांचवें पे जाएंगे। नंबर 3 के ऊपर मुझे नाम नहीं याद आ रहा, पंजाब किंग्स का ये लड़का प्लेयर है, प्रभसिमरन सिंह साहब जो है ना वो आएंगे। और इसी के साथ साथ केकेआर का भी एक खिलाड़ी है, मुझे लगता है कि ना ये भी बड़ी शानदार किस्म की परफॉर्मेंस करके दिखाएगा और ये इस लिस्ट के अंदर शामिल होगा। लेकिन जो मैंने आपको 4 नाम बताए हैं, आपने इस 4 नाम के ऊपर गौर करना है और ये 4 नाम शानदार किस्म की परफॉर्मेंस करके दिखाएंगे। और जो पांचवा नाम मैं आपको लेके लेने जा रहा हूं उसका नाम है रचिन रविंद्रा। तो मैं आपको दोबारा बता देता हूं कि यशस्वी JAISWAL नंबर 1 रन गेटर बनेगा, टॉप स्कोरर बनेगा, शानदार किस्म की परफॉर्मेंस करके दिखा के ऑरेंज कैप भी इसको मिलेगी। नंबर 2 के ऊपर VIRAT KOHLI आएंगे, नंबर 3 के ऊपर आपके आएंगे जी डेविड वार्नर, नंबर 4 के ऊपर आपके रचिन रविंद्रा, नंबर 5 के ऊपर प्रभसिमरन सिंह। तो ये मेरे 5 लड़के हैं जो इस Ipl के अंदर धूम मचाने वाले हैं। रचिन रविंद्रा इसलिए क्योंकि आपको याद होगा मैंने एक बोल्ड प्रेडिक्शन की थी, उसके अंदर कहा था प्लेयर ऑफ the tournament के अंदर मुझे ऐसा लगता है कि ना रचिन रविंद्रा को ये अवार्ड मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि रचिन रविंद्रा की जो परफॉर्मेंस चल चलेगी ना, वो अपनी बॉलिंग से भी जलवे दिखाएगा, अपनी बैटिंग से भी जलवे दिखाएगा। तो रचिन रविंद्रा बड़ा शानदार किस्म का इस IPL के अंदर प्लेयर बनने वाला है। लेकिन JAISWAL को मिलेगी orange cap और VIRAT KOHLI इस रेस के अंदर सेकंड नंबर के ऊपर आएंगे। अब आपने कमेंट्स के अंदर बताना है कि आपको क्या लगता है वो कौन सा खिलाड़ी है जिसको orange cap मिलेगी इस IPL के अंदर। थोड़ी देर बाद जिसको कहते हैं ना IPL के पर्पल कैप होल्डर को भी डिसाइड करेंगे और फिर psl का कल फाइनल भी है तो उसके ऊपर भी डिस्कशन करेंगे। और आज रात को है वुमेन्स प्रीमियर लीग का फाइनल RCB versus Delhi. अब ये कौन जीतेगी ये तो मैं आपको आगे जाके बता दूंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।